हेलो दोस्तों, मैं हूं CA DURGESH PAL और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। यहां पे आपको मिलता है income tax, GST, import, export से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन रेगुलर बेसिस में। और दोस्तों, आज का यह वीडियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बनाने जा रहा हूं। उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वह यह है कि यदि आप इनकम टैक्स का रिटर्न फाइल कर चुके हैं, चाहे वो फाइनेंशियल ईयर 19-20 का हो या फाइनेंशियल ईयर 20-21 का हो, और यदि आप तक अभी तक आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रिफंड क्लेम नहीं किया है तो क्या-क्या पॉसिबिलिटी है कि आप इनकम टैक्स की वेबसाइट में जाके अपने रिफंड को क्रेडिट करने की रिक्वेस्ट डाल सकते हैं और क्या-क्या ऑप्शंस आपके पास हैं, सारे ऑप्शंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो फायदेमंद साबित होगा। तो चलिए दोस्तों, आज की यह वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको जाना है इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट में, जो कि है e portal income tax dot G O V dot in पर। वहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है और अपना यूज़र आईडी जो कि आपका पैन नंबर होता है और पासवर्ड जो आपको पता होगा वो डाल के आप सबसे पहले लॉगिन करना है। इनकेस दोस्तों, यदि आपको आपका पासवर्ड नहीं पता है तो आप आपका PAN card number as a user ID डाल के फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन यूज़ करके अपने पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको आपका यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के, यूज़र आईडी जो पैन कार्ड नंबर होता है, पासवर्ड जो आपको पता होगा और नहीं पता तो रीसेट करके आपको लॉगिन करना है। तो दोस्तों, रिफंड क्रेडिट नहीं होने के कुछ दो या तीन कारण हो सकते हैं जो हम डिस्कस कर लेते हैं। हो सकता है आपका पहले bank account प्री वैलिडेट नहीं हुआ होगा, तो सबसे पहले आप चेक कर लीजिए कि आपका bank account प्री वैलिडेट हुआ है या नहीं हुआ है। अब वह चेक करने के लिए आपको जाना होगा, आपको यहाँ कॉर्नर पे अपना नाम दिख रहा होगा, नाम पे से आपको जाना है माय प्रोफाइल पे। जैसे ही आप माय प्रोफाइल में क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल्स यहाँ पे दिख जाएगी। अब यहाँ पे आपके bank account भी है, माई डीमेट अकाउंट भी है और एनी बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। तो आप मेक श्योर हो जाइए कि आपका bank account प्री वैलिडेट है। तो हम चेक कर लेते हैं, यहाँ से जाके आपको चेक करना है कि आपका bank account प्री वैलिडेट है या नहीं है। यदि आपका bank account प्री वैलिडेट होगा तो यहाँ पे वैलिडेटेड का ऑप्शन आएगा, यदि नहीं होगा तो प्रोसेस इन वैलिडेशन आएगा या वैलिडेशन फेल्ड आएगा। तो इस केस में सबसे पहले आपको अपना bank account यहाँ पे ये कॉर्नर पे ऐड bank account का ऑप्शन दिया है, यहाँ पे ऐड करके bank account को सबसे पहले ऐड करना होगा। अब इस ऐड करते समय आपको सबसे पहले जो ध्यान देने योग्य बातें हैं वो ये है कि आपका मोबाइल नंबर और मेल आईडी जो यहाँ पे शो कर रहा है सेम में mobile number mail ID bank के साथ लिंक होना चाहिए। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, आपका पैन कार्ड आपके बैंक खाते से लिंक होना चाहिए। ये एक कंडीशन हो गई। और एक और कंडीशन ये हो सकती है कि आपका पैन में जिस प्रकार से नाम लिखा हुआ है सेम टू सेम नाम आपके बैंक खाते में होना चाहिए। यदि यहाँ नहीं है तो मिसमैच का ऑप्शन आएगा, इन केस में भी आपको refund क्रेडिट नहीं होगा। तो पहला ऑप्शन आपका bank account प्री वैलिडेट होना चाहिए, एक ऑप्शन है। दूसरा, आपका पैन कार्ड में जिस प्रकार से नाम लिखा है प्री वैलिडेट bank account में भी सेम टू सेम नाम होना चाहिए, ना तो एरर स्पेलिंग की होना चाहिए, ना तो किसी प्रकार से नाम में एरर होना चाहिए। तो यह एक ऑप्शन, पहली कंडीशन जो आपको चेक करनी है यदि आपका refund नहीं आया हो। यदि यह कंडीशन, यह कंडीशन आपकी सक्सेसफुल हो जाती है कि हाँ भाई हमारी यह कंडीशन तो सक्सेसफुल सही है, हमारा अकाउंट सही है, हमने जो अकाउंट डाला है वो प्री वैलिडेट भी हो चुका है और हमारा जो नाम है एज पर पैन हमारे बैंक में है, तो आप दूसरा ऑप्शन जा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आप जाएंगे ग्रेवेंस में। तो ग्रेवेंस में आप क्या कर सकते हैं, ग्रेवेंस का मतलब होता है कि आपको income tax department को एक रिक्वेस्ट करनी है कि हमने रिटर्न हमारा टाइम पे डाला हुआ है, हमारा bank account भी प्री वैलिडेटेड है, हमारा पैन भी आधार पैन भी बैंक से लिंक्ड है, तो इस केस में हमारा अभी तक refund क्यों नहीं आया। तो ग्रेवेंस में आपको क्या सेलेक्ट करना है वो भी हम सेकंड पॉसिबिलिटी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है ग्रेवेंस आपको डालना है, तो सबमिट ग्रेवेंस के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों refund का जो केस होता है वो जाता है सीपीसी आईटीआर को, सीपी या इन केस आपको ये ऑप्शन सारे यूज करते हुए आना चाहिए कि यह प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए ग्रेवेंस है, जिस टाइप का प्रॉब्लम है उस टाइप का आपको डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ हम बात करेंगे सीपीसी आईटीआर की। तो सीपीसी आईटीआर से रिलेटेड, refund से रिलेटेड जो मामले हैं वो सीपीसी आईटीआर को जाते हैं। तो अब आपको कैटेगरी को सेलेक्ट करना होगा। हमारा कैटेगरी है refund से रिलेटेड चीजें हैं, तो हम refund सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सब कैटेगरी को सेलेक्ट करने को बोलेगा। तो आप यहाँ पे प्रॉब्लम समझ लीजिए, यदि इन लिस्ट में जो प्रॉब्लम्स दी गई इससे रिलेटेड आपका refund लटका हुआ है, अटका हुआ है, तो आप सेलेक्ट करिए। अदरवाइज इन सब केसेस में आपकी कैटेगरी नहीं आती है तो अदर refund का ऑप्शन आप ले सकते हैं। और जब किसी भी पर्सन या सीनियर सिटीजन की डेथ हो जाती है, उस साल आपने उनका रिटर्न फाइल किया है और उस केस में भी क्या होता है, bank account तो क्लोज्ड हो जाता है। उस केस से रिलेटेड चीज़ें भी आप यहाँ से डाल सकते हैं कि आप जो refund का पेमेंट है वो उनके लीगल हेयर के अकाउंट में कर दीजिए, क्योंकि उनके जो पेरेंट्स हैं वो नहीं रहे। तो ये ऑप्शन है दोस्तों। चलो हम अदर का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। अब उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको कंटिन्यू का बटन में क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू के बटन में क्लिक करेंगे वो आपसे पूछेगा कि किस असेसमेंट ईयर का आपका refund लटका हुआ है या नहीं आया है। असेसमेंट ईयर का मतलब होता है दोस्तों जो फाइनेंशियल एंड होता है, जो फाइनेंशियल ईयर एंड होता है उसका अपकमिंग ईयर जो होता है वो असेसमेंट ईयर कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल हमारा फाइनेंशियल ईयर 20-21 खत्म हुआ, उससे रिलेटेड refund की बात कर रहे हैं तो आपका असेसमेंट ईयर 21-22 आएगा। यदि फाइनेंशियल ईयर 19-20 की हम बात करें तो उसका असेसमेंट 21-22 आएगा। अब जो भी आपको प्रॉब्लम है, जो भी आपको गवर्नमेंट को बताना है, आप ग्रीवेंस डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल डाल सकते हैं कि we have submitted our return on so and so dated and also return is process and we have received the intimation letter under section 145 में जो इंटीमेशन मेल पे आता है आप चेक कर लीजिए और इसमें अटैचमेंट भी कर दीजिए। और but still my refund is not credited in my bank account, my bank account is already pre validated and so hence please I am hereby requesting you to please credited my refund in my bank account. ये आप डिस्क्रिप्शन यहाँ डाल सकते हैं। आपको मिनिमम 6 से 7 दिन में गवर्नमेंट का रिप्लाई आ जाएगा और उसके बाद आपका refund प्रोसेस हो जाएगा। तो यह एक सेकेंड ऑप्शन मैंने आपको बताया। फर्स्ट तो मैंने आपको कंडीशंस बता दी कि pre validated bank account, bank और पेन, बैंक खाते में जो नाम लिखा है वही पैन खाते में होना चाहिए, और इन सब के बाद भी आपका रिटर्न refund नहीं आता है फॉर एग्जांपल, और नहीं आ रहा है तो आप क्या-क्या इस, इसके बाद और आपके पास क्या ऑप्शन होते हैं। एक ऑप्शन होता है रेक्टिफिकेशन का कि भैया refund नहीं आ रहा किसी कारणवश, तो आप किसी भी हेड में एक लिटिल बिट चेंजेस करके रेक्टिफिकेशन फाइल कर सकते हैं। फिर रेक्टिफिकेशन भी का भी प्रोसेस होगा और प्रोसेस करके आपके इसमें refund आ जाएगा। अब एक चौथा ऑप्शन आपके पास आता है refund रीइश्यू। यदि bank account pre validation failed के लिए आपका refund नहीं आया है तो refund रीइश्यू request आप रेस कर सकते हैं, उसमें आप नया bank account को ऐड कर सकते हैं और यहाँ से refund रीइश्यू request भी आप वहाँ पे डाल सकते हैं। ये भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, राइट। तो refund नहीं आने के हमने कारणों को डिस्कस कर लिया कि किन कारणों के की वजह से refund हमारा अटक जाता है, नहीं आता है। यदि आप इन सारी चीज़ों को ध्यान पे रखोगे तो डेफिनेटली आपका refund जल्दी से जल्दी आ जाएगा। वैसे तो refund यदि आपने आधार से प्री वैलिडेट किया है तो विद इन 15 डेज ही लोगों का refund आ जाता है, पर कुछ केस में ऐसे होता है कि refund आने में टाइम लगता है। तो हमने refund से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस किया है। यदि आपको यदि आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस है जो इस वीडियो में कवर नहीं हुए हैं या आपकी प्रॉब्लम इससे थोड़ी हटके है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, तो उसका रिप्लाई मैं ऑथेंटिकेट तरीके से आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। Thank you so much guys for watching this video and please keep subscribe.